दोस्तों इस वीडियो के लिए टारगेट लाइक है दोस्तों 500 और टारगेट कमेंट है दोस्तों 200। मुझे पूरा उम्मीद है कि आप इसे जल्दी से जल्दी कंप्लीट कर दोगे। दोस्तों जैसे ही कंप्लीट होगा वैसे ही आपको हिंदी राइटिंग स्किल और हिंदी ग्रामर से रिलेटेड वीडियोस मिल जाएंगे। तो दोस्तों ये पूरा का पूरा नया वीडियो है और ये पूरा का पूरा वीडियो दोस्तों नाइन्थ और टेंथ दोनों ही क्लास के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि दोनों का ही राइटिंग स्किल दोस्तों सेम फॉर्मेट में आता है, पूरा का पूरा बोर्ड पेपर के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फाइव अ में आपको दोस्तों पत्र लेखन और सारांश लेखन दिखाई दे रहा है। आ में दोस्तों आपको जाहिरात, बातमी और कथा लेखन है, यहाँ पे लेखन कौशल्य है। तो दोस्तों इसके अंदर से मेरा सजेशन है, मेरा अगर आप पर्सनल सजेशन मानोगे, मैंने स्टूडेंट को इतना गाइड किया है दोस्तों कि हमारे बहुत सारे स्टूडेंट ने दोस्तों 95 प्लस मार्क्स भी लैंग्वेजेस में स्कोर किए हैं और आप भी कर सकते हो और ऑलरेडी भाई मैंने भी किया है, तो मैं चाहता हूं कि आप भी करो। तो इसलिए जो चीजें मैं यहाँ पे बताऊंगा पूरा का पूरा बोर्ड के रूल के अकॉर्डिंग बताऊंगा, तो बहुत अच्छे से आपको फॉलो करना है। साथ में साइंस, मैथ्स ये सब का आपको टेंशन छोड़ देना है। और साथ में टेलीग्राम ग्रुप में जो लोग नहीं ज्वाइंड है, नीचे लिंक दिया है दोस्तों, नाइन्थ टेंथ दोनों का स्पेशल टेलीग्राम है, वहां पे आप ज्वाइंट हो जाओ। साथ में WhatsApp लिंक भी है, वहां पे भी आप ज्वाइंट हो सकते हो। दोस्तों यहाँ पे पत्र लेखन से रिलेटेड यहाँ पे अपने पत्र लेखन अटेम्प्ट करना है, इसमें से आप कौन सा भी कर सकते हो। यहाँ पे ये निबंध लेखन है। अब दोस्तों यहाँ पे पत्र लेखन में आपको दो तरह के पत्र की तैयारी कर लेनी चाहिए अगर आप नाइन्थ और टेंथ में तो मांगनी और विनंती पत्र। तो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले मैं विनंती पत्र मतलब एक तरह से हम रिक्वेस्ट लेटर यहाँ पे लिख रहे हैं। अब देखो क्वेश्चन कैसे आता है, आपके लिए मैं वो भी तैयारी करके लेकर आया हूँ। देखो कितने मेहनत से सब चीजें लिखा हूँ। देखो मराठी सुलेखन वर्ग, विनय अकॅडमी तर्फे सुलेखन वर्गाचे आयोजन, संपर्क। देखो हमें संपर्क किसको करना है, लेटर इसी को भेजना रहेगा, तो ये याद रखना, संपर्क जो है लेटर वहां पे भेजना है। देखो जो नॉर्मल जिनको रीडिंग भी अच्छे से नहीं आ रहा वो भी समझ सकता है कि सर ये संपर्क है, मतलब लेटर इनको भेजना है। अगर आप फॉर्मेट वाइज लिखोगे तो आपको मार्क्स मिलेगा और 24 मार्क्स दोस्तों आपके हाथ में है। अब दोस्तों यहाँ पे लेटर क्या पूछा है थोड़ा सा ध्यान रखो। विद्यार्थी या नात्याने या वर्गात प्रवेश देण्याची विनंती। देखो विनंती वर्ड मिल गया, करणारे पत्र मतलब विद्यार्थी इस नाते से मुझे क्या करना है, लेटर लिखना है, हमें अजय जी को लेटर लिखना है दोस्तों। और ये जो मराठी सुलेखन वर्ग है इसके अंदर हमें एडमिशन लेने के लिए क्या करना है, लेटर लिखना है। अब दोस्तों यहाँ पे देखो लेटर का फॉर्मेट क्या होगा, सबसे ऊपर आपको दिनांक लिखना है, दिनांक इसी तरह से आपको लिखना है। देन इसके बाद दोस्तों आप चाहिए तो वन लाइन गैप कर दो, उसके बाद आप प्रति लिखोगे, कॉमा दोगे, प्रति के बाद माननीय जो भी होंगे, अजय जी जो भी हैं, माननीय अजय संखे, जो उनका एड्रेस है वो लिखो। और बहुत सारे टीचर्स बोलते हैं कि सर यहाँ पे आप इनका भी ईमेल आईडी लिखो, तो आप लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद दोस्तों आपको विषय लिखना है, मराठी सुलेखन वर्गात प्रवेश घेण्याबाबत। देखो कितना सिंपल सा विषय है, ऐसे एक ही लाइन में विषय आना चाहिए। और दोस्तों उसके बाद आपको माननीय महोदय लिखना है। देन इसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखो फर्स्ट तीन पैराग्राफ में आपको लेटर को कंप्लीट करना है। और लेटर ऐसा नहीं कि पंद्रह पेज का होना चाहिए, लेटर वन पेज में ही कंप्लीट हो जाना चाहिए।
यहाँ पे फर्स्ट पैराग्राफ दोस्तों इंट्रोडक्शन से रिलेटेड होगा, आप क्या बताना चाहते हो वो बताओ। देन मेन वाले में दोस्तों थोड़ा सा यहाँ पे थ्री लाइन का ये होना चाहिए, ये टू लाइन का होना चाहिए, ये थ्री लाइन का होना चाहिए, वहां पे आप अपने बारे में बताओ। देन इसके बाद यहाँ पे आप मेन इशू के बारे में लिख सकते हो और लास्ट में आप फाइनली एक लाइन में रिक्वेस्ट कर सकते हो। और दोस्तों उसके बाद आपका फॉर्मेट क्या होगा, और इनकेस अगर आपने इसके अंदर कुछ चीजें थोड़ी बहुत कम ज्यादा भी लिख दी तो कोई दिक्कत नहीं, फॉर्मेट सही होना चाहिए। देखो यहाँ पे, और लेटर का स्टार्टिंग दोस्तों यहीं से होना चाहिए। बाद में आपला कृपा अभिलाष आपने यहाँ पे लिखा अ ब क, मतलब जो लेटर लिख रहा है अपनी आइडेंटिटी मत दिखाना, बोर्ड एग्जाम का रूल है। तो अगर चाहे आप नाइन्थ में या टेंथ में हो, पता है नाइन्थ के स्टूडेंट के तो पेपर्स टीचर्स को पता होते, फिर भी आपको यहाँ पे अ ब क लिखना है अगर वहाँ पे कुछ लिखा नहीं है। और वहाँ पे विद्यार्थी जो विद्यालय को यहाँ पे उसका नाम हम लिख सकते हो और ईमेल एबीसी ऐसा भी आप लिख सकते हो या आप अपने अकॉर्डिंग भी लिख सकते हो। तो इस तरह से ये पूरा का पूरा फॉर्मेट है दोस्तों। मांगनी पत्र का थोड़ा सा फॉर्मेट अलग होता है। देखो इस तरह से ये मांगनी पत्र है, यहाँ पे इन्होंने लिखा है। बाद में यहाँ पे निसर्ग ट्रस्ट जहाँ पे ये लिखा है। बाद में फिर यहाँ पे इन्होंने सब कुछ उसका देखो संपर्क भी लिखा है। संपर्क वाला सबसे इंपॉर्टेंट होता है, यहीं पे हमें लेटर भेजना होता है। ये सब हिंट वर्ड है दोस्तों। विद्यार्थी प्रतिनिधी या नात्याने देखो यहाँ पे शाळेत वृक्षारोपण करण्यासाठी रोपांची मागणी करणारे पत्र, मतलब ट्री प्लांटेशन करना है। तो देखो यहाँ पे विद्यार्थी प्रतिनिधि या नात्याने, मतलब कि मैं विद्यार्थी प्रतिनिधि इस नाते से मैं क्या करूंगा, निसर्ग ट्रस्ट से क्या करूंगा, कुछ प्लांट्स क्या करूंगा, मांगूंगा। तो किस तरह से मांगूंगा उसके लिए भी एक फॉर्मेट होता है लेटर का। देखो सबसे पहले आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे देखो दिनांक सेम वही प्रति जिसको आप भेज रहे हो, माननीय संचालक जो होंगे दोस्तों निसर्ग ट्रस्ट, यहाँ पे आप लिखोगे उसका ईमेल लिख सकते हो, विषय देखो वही सेम है विषय। बाद में यहाँ पे महोदय, महोदय के बाद यहाँ पे आप तीन पैराग्राफ मत याद रखना, पहले लाइन में वही सब आप लिख सकते हो जो आप जिस जो भी आपको आपका प्रोग्राम है वृक्षारोपण से रिलेटेड यहाँ पे आप लिखो। बाद में ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये कभी भी अगर मांगनी का कोई भी लेटर आया, जैसे अगर समझो स्पोर्ट्स से रिलेटेड आ सकता है, क्रीड़ा से रिलेटेड, तो ये सब जो चीजें है दोस्तों यहाँ पे आपको नंबर लिखना है। यहाँ पे आपको देखो उसका रोपांचे प्रकार, यहाँ पे देखो प्लांट्स के नाम लिखे, यहाँ पे कितने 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 प्लांट चाहिए वो लिखा है। और सेम लेटर का फॉर्मेट है, आपला कृपा बिलासी जो लेटर लिख रहा है, विद्यार्थी प्रतिनिधि अपने स्कूल का एड्रेस लिखो और ईमेल डाल दो। तो ये बस अगर आपने दो लेटर का प्रैक्टिस कर लिया तो आपका समझ जाओगे सिक्स में से कितना भी अगर आप खराब लिखोगे तो थ्री फोर मार्क्स तो आपके हाथ में। अब दोस्तों सारांश लेखन तो मैं आपको मना किया हूं, पर इन केस अगर आपका लेटर बहुत ज्यादा हार्ड आ गया तो सारांश लेखन के बारे में थोड़ी बहुत चीजें याद रखो। सारांश लेखन मतलब दोस्तों आपको जितने भी लाइंस दिए होंगे उसको वन थर्ड में आपको लिखना होता है, इसलिए मैंने यहाँ पे वन थर्ड। अगर इन केस अगर समझो वो नाइन लाइन है, नाइन लाइन है तो उसको थ्री पार्ट्स में डिवाइड करो तो थ्री थ्री थ्री, मतलब आपको मिनिमम उसको थ्री या फोर लाइंस में कन्वर्ट करना है। ओवरऑल पैसेज का जो कंक्लूजन होगा वो पूरा का पूरा कंक्लूजन तीन से चार लाइन में आना चाहिए। वो पैसेज क्या बताना चाहता है उसको आपको थ्री टू फोर लाइंस में कन्वर्ट करना रहता है। तो ये थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है क्योंकि हम इतने बड़े आ, मतलब समझदार लोग नहीं है कि हमें पूरा का पूरा अभी पैसेज को कंक्लूड करने आने लगे, तो उससे अच्छा आपके लिए पत्र लेखन है, इसलिए मैं हमेशा बताता हूँ। बट कोई अगर लिखना चाहता है तो ये फॉर्मेट याद रखना, वन बाय थर्ड में आपको लिखना है और सिंपल लैंग्वेज में लिखना है, ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड लैंग्वेज नहीं होना चाहिए। उसको टाइटल लिखना बहुत जरूरी है। जैसे कि अगर समझो जो भी जिससे रिलेटेड वो होगा, पर्यावरण से रिलेटेड होगा तो आप पर्यावरण लिख दो, जिससे रिलेटेड पैसेज होगा वो आपको वहां पे टाइटल लिखना है। अब दोस्तों यहाँ पे नेक्स्ट आता है जाहिरात। देखो जाहिरात में सजावट और जो चित्र है, अगर आप सोच रहे हो कि बस मैं सजावट करूं उससे मुझे मार्क्स मिलेगा तो ये आपकी गलत फहमी है। वहां पे शब्द भी होने चाहिए, एटलीस्ट फिफ्टी टू सिक्सटी शब्द होने चाहिए। हाँ, थोड़ा बहुत आप जैसे कि अगर समझो जिससे रिलेटेड जाहिरात है थोड़ा बहुत वहां पे आप ड्राइंग कर सकते हो। उसका जो शीर्षक है दोस्तों वो अट्रैक्टिव होना चाहिए। वहां पे प्लेस का नाम, टाइम का नाम और बाद में डेट का नाम और आपको संपर्क किसको करना है, एड्रेस, ये सब प्रॉपर होना चाहिए। ये पॉइंट्स तो कवर होनी चाहिए। और वैशिष्ट्य मतलब कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है उसके अंदर, क्या मेन, देखो मैं एक तरह का जाहिरात यहाँ पे लेकर आया हूं। ये अगर जाहिरात का अगर आप फॉर्मेट फॉलो करोगे तो आपको कभी भी ऐसा टेंशन ही नहीं आएगा जाहिरात में। देखो यहाँ पे शीर्षक लिख दो जिससे रिलेटेड है, वैशिष्ट्य मतलब उसके दो तीन तो वैशिष्ट्य होंगे ही ना दोस्तों। यहाँ पे मैंने एक दो लिखा है ऐसे, यहाँ पे आप टाइम से रिलेटेड ऐसा दिखा सकते हो। यहाँ पे दोस्तों आप कुछ और स्पेशल लिखना है तो आप अलग से दिखा दो, संपर्क आप दिखा सकते हो। देखो यहाँ पे स्टड, यहाँ पे ईमेल हो गया। तो इस तरह से ये पूरा का पूरा आपका फॉर्मेट है, यही फॉर्मेट आपको फॉलो करना है जाहिरात में। कोई भी जाहिरात है तो एक दो जाहिरात आज बस प्रैक्टिस कर लो, आपका काम खत्म हो गया। अब दोस्तों नेक्स्ट है, यहाँ पे देखो एक जाहिरात मैं लेकर आया हूं। यहाँ पे अब ये जाहिरात ऐसा दिया है और जाहिरात से रिलेटेड वो क्वेश्चन पूछ सकते हैं। तो देखो यहाँ पे जाहिरात है, यहाँ से देखो व्यायाम शाळेची वैशिष्ट्य है, तो वैशिष्ट्य यहाँ पे जो भी है देखो आमची वैशिष्ट्य, यहाँ पे ये दोनों वैशिष्ट्य है, ये दोनों यहाँ पे लिख दो। संपर्क किसको करना है तो भाई संपर्क का भी यहाँ पे लिखा है, तो बस यहाँ पे इस तरह से भी क्वेश्चन आ सकता है अगर आपको वो डायरेक्ट जाहिरात देंगे और fill in the blanks fill up करने के लिए देंगे। अब दोस्तों यहाँ पे नेक्स्ट है बातमी लेखन। बातमी लेखन दोस्तों यहाँ पे कोई भी प्रसंग होगा उसके ऊपर आपको लिखना होगा, उसका टाइटल होना चाहिए, सब टाइटल भी आप लिख सकते हो, पर बातमी में आपको दोस्तों दिनांक, प्लेस, टाइम और किस मतलब वहां पे किस व्यक्ति से रिलेटेड है वो सब आपको लिखना है। और दोस्तों वहां पे आपको कोई भी अपमानकारक भाषा, मतलब कि अगर समझो कुछ ऐसा बुरा इंसिडेंट हुआ रहेगा तो यहाँ पे कोई भी आपका जो लैंग्वेज है वो बहुत ज्यादा मायने रखता है कि लैंग्वेज आपको अच्छा लिखना है। अब दोस्तों वो शब्दों में भी दिया जा सकता है या ऐसा दिया जा सकता है। अब देखो यहाँ पे इन्होंने वार्षिक क्रीड़ा महोत्सव के बारे में लिखने के लिए बोला है। प्रमुख, जैसे आप रिपोर्ट राइटिंग लिखते हो ना वैसे ही सेम है, वृत्तांत लेखन जैसे लिखते हो दोस्तों वैसे ही है। यहाँ पे देखो जो डेट है, बस याद रखना कि जिस तारीख का ये है उसके दूसरे दिन हम लिखेंगे। तो मतलब अगर समझो यहाँ पे आठ तारीख का है तो आप समझ जाना कि नौ तारीख को आप लिख रहे हो। और यहाँ पे हमें प्रमुख पाहुणे के सब नाम लिखे तो प्रमुख पाहुणे से हमें कुछ सीखने मिला, ऐसे भी आप लिख सकते हो। अब देखो वहां पे जो डेट था उसके बाद मैं लिख रहा हूँ, आठ है तो मैं यहाँ पे दस तारीख लिख रहा हूँ, पर यहाँ पे आप नौ तारीख लिखना। अब देखो प्लेस का नाम, डेट का नाम, ये दो चीजें आपका पता होना चाहिए। इसके बाद दो पैराग्राफ में या थ्री पैराग्राफ में आप खत्म कर सकते हो। एक चीज हमेशा याद रखना, फाइव मार्क्स वन पेज, ये दिमाग में बिठा के रखो। यहाँ पे आप टाइटल लिखो, जहां पे प्रोग्राम है उससे रिलेटेड आप टाइटल लिख सकते हो, जिस चीज का है वार्षिक क्रीड़ा महोत्सव है आप ये लिख सकते हो। तो बाद में लेखन लिखना, बाद में प्रोग्राम कितने बजे स्टार्ट हुआ, कौन कौन आया था, बाद में प्रोग्राम में कैसे कैसे सीक्वेंस वाइज प्रोग्राम हुआ, बाद में जो हमारे जो प्रमुख पाहुणे थे उन्होंने हमें क्या सिखाया, वो सब चीजें आप वहां पे बता सकते हो। और लास्ट में आभार प्रदर्शन होता है दोस्तों, तो वो भी आप यहाँ पे लिख सकते हो। नेक्स्ट दोस्तों इसके बाद कथा लेखन है। कथा लेखन अगर आप अटेम्प्ट कर रहे हो तो दो दो चीजें कथा लेखन में बहुत ज्यादा मायने रखती है। एक होता है कथा का शीर्षक मतलब टाइटल, और दूसरा होता है कथा का तात्पर्य, जिसे हम हिंदी में सीख बोलते हैं। तो प्लीज याद रखना। और कितने 80 टू 100 शब्द में होना चाहिए, मतलब तीन पैराग्राफ आप दिमाग में बिठा के रखना, one page, five marks for one page. अब दोस्तों यहाँ पे वो या तो शब्दों में पूछा जा सकता है या मुद्दों के आधार पे पूछा जा सकता है, पर आपको टेंशन नहीं लेना है। कोई भी टाइटल एक बना दो उससे रिलेटेड और यहाँ पे तात्पर्य लिख दो, और यहाँ पे आप गैप देके पैराग्राफ वाइज स्टार्ट करना। कम से कम तीन पैराग्राफ में आप, पहले पैराग्राफ में आप, हाँ ये एक चीज याद रखना कथा लेखन में कि अगर आप समझो किसी भी प्लेस का के बारे में बता रहे हो तो उस प्लेस का नाम भी लिखना। आप किसी भी कैरेक्टर्स को उसके अंदर ले रहे हो तो उस व्यक्ति का वहां पे आपको नाम भी बताना पड़ेगा, ये चीज ध्यान रखना। और पास्ट टेंस में लिखना है तो ये तो सबको पता है। अब नेक्स्ट है दोस्तों, हाँ देखो इस तरह से ये चार शब्द दिए हैं और चारों शब्दों से आपको क्या करना है दोस्तों, कथा लिखना है। तो देखो इस मैत्री से रिलेटेड है, देखो मैत्री की शुरुआत, या मैत्री आप कहानी का नाम वहां पे भी लिख सकते हो, कथा का नाम। अब दो नेक्स्ट है दोस्तों, इसके बाद आता है निबंध लेखन, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, आठ मार्क्स बहुत ज्यादा होता है पूरे पेपर का। अगर आप देखोगे तो टेन परसेंट पार्ट दोस्तों यही रहेगा निबंध लेखन का। तो कम से कम निबंध लेखन वन एंड हाफ पेज लिखना है, ये तो पहले दिमाग में ये चीज बिठा लो। अब दोस्तों यहाँ पे तीन तरह के निबंध आएंगे, एक प्रसंग लेखन आएगा, आत्मकथन आएगा और वैचारिक निबंध। तो सबसे ज्यादा इजी ये वैचारिक निबंध होता है, तो आपका ज्यादा चांस इसके ऊपर रहेगा। और जब आप निबंध लिखते हो तो कोशिश करो कि यहाँ पे कुछ इस तरह से कोट्स लिख सकते हो तो अच्छी बात है। वैसे तो मैंने एवरग्रीन टॉपिक बनाया, महाराष्ट्र में सबसे पहली बार मैंने ऐसा वीडियोस बनाया था। मेरे उस वीडियोस के बाद बहुत सारे लोगों ने उस वीडियो को कॉपी किया, पर चलेगा, कुछ ना कुछ वो अच्छा कर रहे हैं तो इसलिए मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। पर जो चीज मैं पढ़ के, जो चीजों को मैंने पढ़ के मैंने टॉप किया था और जिन चीजों से मैं स्टूडेंट को करवाते आया हूं इतने सालों से, अठारह सालों से, तो वो चीज बस मैं आपको क्या कर रहा हूं दोस्तों यहाँ पे प्रोवाइड कर रहा हूं। तो वो अगर आप देखोगे तो एवरग्रीन टॉपिक सर्च करोगे तो आपको मिल जाएगा, और सेम टू सेम मेरे ही टॉपिक आपको बहुत सारे प्लेटफॉर्म पे भी दिखाई देंगे, बट वो टॉपिक मेरे हैं, तो ये मैं हक के साथ बोलना चाहता हूँ यहाँ पे। तो अब प्लीज उस टॉपिक से आपको आइडिया आ जाएगा कि मुझे कौन कौन से टॉपिक्स, और मैं बोल रहा हूँ कि लास्ट में मैं बोर्ड एग्जाम में जो टॉपिक दूंगा वही टॉपिक आपको बोर्ड एग्जाम में दिखाई देगा, इसकी गारंटी मेरी है। तो इतना तो आप संभल के चलना। पिछले बार भी मैंने जो दिया वही सेम टॉपिक राइटिंग स्किल में आया, इसके पिछले बार भी जो दिया वही सेम आया, इस बार भी दोस्तों वही आएगा। तो इस तरह से अगर आप कोट्स लिख सकते हो तो अच्छी बात है। और इसके बाद अगर आप अपना निबंध लेखन स्टार्ट करोगे तो कम से कम वन इशू के बारे में वन पैराग्राफ रखो, फिर दूसरे पैराग्राफ में दूसरी चीजें ऐसे रखोगे तो बहुत अच्छी चीज है। अब दोस्तों इसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट है आपका, ये मत देखना, प्रसंग लेखन। प्रसंग लेखन में कोई भी आपको इंसिडेंट दिया होगा, कोई भी घटना दिया रहेगा, उसके बारे में आपको वहां पे क्या करना है, लिखना है। तो इस तरह से देखो यहाँ पे दिया है, तो आपको यहाँ पे इस तरह का भी एग्जाम्पल है, इस तरह से भी आपको चीजें लिखने के लिए आ सकती है। नेक्स्ट है दोस्तों आपको आत्मकथन। आत्मकथन मैंने पहले ही आपको बताया था कि आत्मकथन मतलब यहाँ पे ऑटोबायोग्राफी लिखना है। दोस्तों आत्मकथन में जैसे अगर समझो मैं कोई नदी की आत्मकथा लिख रहा हूं तो वहां पे आपको खुद नदी बन जाना है और नदी के अकॉर्डिंग क्या करना है, लिखना है कि ऐसे आपको प्रॉब्लम हो रहा है, ये हो रहा है, वो हो रहा है, ऐसे आपको सभी चीजें लिखना है। तो एक बार अपना सुख दुख आपको सब वहां पे मेंशन करना है। तो एक बार मेरे हिसाब से एक बार आपको एक कोई भी एक आत्मकथन आपको रीड कर लेना चाहिए, उसके बाद आपको दिक्कत नहीं है। जैसे मैंने यहाँ पे पेन की आत्मकथा, पेनाची आत्मकथन यहाँ पे मैंने लिखा है। तो इस तरह से आप कोई भी एक आत्मकथन आपको रीड कर लेना है। पर ओवरऑल सर ने क्या बोला है, कौन सा वाला आपको अटेम्प्ट करना चाहिए, तो मैंने क्या बोला है दोस्तों, वैचारिक निबंध। अगर वैचारिक निबंध बहुत हार्ड आ जा रहा है तो आप ये दोनों टॉपिक पे जाना, बट यहाँ पे हमेशा कोशिश करना कि यही आपको अटेम्प्ट करना। तो ओवरऑल अराउंड 10 मिनट या 13 मिनट के आसपास मैंने बहुत सारी चीजें आपको बता दी। तो बस अगर आप 10 मिनट अगर अगर मेरे वीडियोस को आप अच्छे से देख ले रहे हो तो पूरा का पूरा 24 मार्क्स आपके हाथ में आपको मिल जा रहा है। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट लेक्चर में। बाय बाय, टेक केयर। जितना हो सके इस वीडियो को शेयर करो, वीडियो को नीचे कमेंट करो, जिससे मुझे मोटिवेशन मिलेगा और जरूर मैं आपके लिए बहुत सारी चीजें और लेकर आऊंगा। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद दोस्तों।